यहाँ पर एक क्वेश्चन है, the correct order of increasing bond angles, यानी हमें बढ़ते हुए बॉन्ड एंगल्स के जो है क्रम में in the following triatomic species is, नीचे जो ट्राइएटॉमिक यानी तीन एटम वाले, कैसे तीन एटम वाले जो है, एक तो नाइट्रोजन है और दो ऑक्सीजन है। ट्राइएटॉमिक स्पीशीज़ के लिए क्या करना है, करेक्ट बॉन्ड एंगल का ऑर्डर हमें बताना है। तो यहाँ पर आंसर होगा डी। ये किस तरह से होगा आइए हम देखते हैं। तो हमारे पास तीन जो है ट्राइएटॉमिक स्पीशीज़ हैं, एक है N O two one positive और एक है एन ओ टू और एक क्या है N O two overall one negative. अब हमें अगर इन ट्राइएटॉमिक स्पीशीज़ के बॉन्ड एंगल्स बताना है तो हमें इसके हाइब्रिडाइजेशन की जानकारी ज़रूरी होगी, यानी हम यहाँ पर इनका हाइब्रिडाइजेशन तलाश करेंगे। तो हाइब्रिडाइजेशन के लिए हमें जो है फार्मूला इस्तेमाल करना पड़ता है, जिसमें जो है हम नंबर ऑफ़ लोन पेयर्स और नंबर ऑफ़ सिग्मा बॉन्ड्स रखते हैं। तो सबसे पहले हमें यह पता करना होगा कि ये जो ऑक्सीजन नाइट्रोजन से यानी सेंट्रल एटम से जुड़ी है, ये किस तरह से किन बॉन्ड से जुड़ी है। नाइट्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? सेवन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो one S two, two S two, two P three, ठीक है ना, सेवन इलेक्ट्रॉन्स हो गए। और इसके सबसे लास्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? फाइव इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, और अंदर वाले शेल में टू। तो हमें लास्ट के फाइव इलेक्ट्रॉन्स से मतलब है, जिनको हम वैलेंसी शेल इलेक्ट्रॉन्स भी कहते हैं, ठीक है ना, लास्ट शेल के इलेक्ट्रॉन्स को। और लुईस डॉट प्रोसेस से हम नाइट्रोजन के आसपास जो है इन वैलेंसी शेल इलेक्ट्रॉन्स को क्या करते हैं, हम शो करते हैं। ये इस तरह से, ये जो है इसके आसपास कितने होते हैं, फाइव इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इनको हमने नाइट्रोजन के आसपास शो कर दिया। अब यहाँ पर ये कितने, दो ऑक्सीजन से अटैच है, ठीक है, तो ये क्या बॉन्ड बनाते हैं इसके साथ, हमें ये ध्यान रखना पड़ेगा। तो यहाँ पर ऑक्सीजन के लास्ट शेल में कितने होते हैं, अब हम डायरेक्ट बता रहे हैं कितने होते हैं, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है ना। जिस तरह से नाइट्रोजन का हमने निकाला सबसे लास्ट शेल के इलेक्ट्रॉन्स, इसी तरह ऑक्सीजन के भी हम निकालेंगे तो कितने होंगे, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो दो ऑक्सीजन है यहाँ पर, ठीक है ना, तो इसके आसपास भी कितने होंगे, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो ये नाइट्रोजन से किस तरह अटैच होते हैं कि नाइट्रोजन के ये दो इलेक्ट्रॉन यानी ये दो लोन पेयर्स हो गए और एक सिंगल इलेक्ट्रॉन, फाइव इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो एक तरफ तो नाइट्रोजन क्या करता है, ऑक्सीजन को जो है कोऑर्डिनेट बॉन्ड से यानी अपने दोनों इलेक्ट्रॉन क्या करता है, बीच में सरका देता है, शिफ्ट कर देता है। तो यहाँ पर क्या होते हैं, हम जानते हैं ऑक्सीजन के कितने होते हैं, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स। तो ये क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन इसकी तरफ खिसका देता है, तो यहाँ क्या बन जाता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन जाता है। तो यहाँ पर जो है इस तरह से यह कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन जाता है। और चूँकि यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन की तरफ दान करने वाला, इसको डेटिव बॉन्ड भी कहते हैं हम कोऑर्डिनेट बॉन्ड को। तो ये बताने के लिए कि ये कोवेलेंट है कि कोऑर्डिनेट है, हम एक एरो देने वाले से लेने वाले की तरफ एरो बना देते हैं। तो इस तरह से हमें ये डेटिव बॉन्ड का पता चल जाता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। यानी नाइट्रोजन एक ऑक्सीजन से कोऑर्डिनेट बॉन्ड से अटैच होता है और दूसरी तरफ जो है ये अपने दो दो इलेक्ट्रॉन्स से क्या बना लेते हैं, दो इसके दो इसके, और जो है ये कोवेलेंट बॉन्ड, दो कोवेलेंट बॉन्ड्स बना लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है दो कोवेलेंट बॉन्ड बन जाते हैं नाइट्रोजन ऑक्सीजन के बीच, इधर वाले ऑक्सीजन के साथ, जिसमें हम जानते हैं कि डबल बॉन्ड में एक पाई होता है और एक क्या होता है, सिग्मा बॉन्ड होता है। और जहाँ सिंगल बॉन्ड होता है वो क्या होता है, सिग्मा होता है, है ना। हर सिंगल बॉन्ड हम जानते हैं सिग्मा होता है। और जहाँ दो बॉन्ड हो, सिंगल हो सिग्मा, डबल बॉन्ड हो तो एक पाई एक सिग्मा, और ट्रिपल बॉन्ड हो तो दो पाई और एक सिग्मा होता है, ठीक है, ये हम जानते हैं। तो ये जो हमारी स्पीशीज़ है ये क्या है, NO2 है। तो इसमें क्या होता है, एक सिंगल इलेक्ट्रॉन बच जाता है, यानी ऑड इलेक्ट्रॉन बच जाता है, या एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बच जाता है। अब इस कंडीशन में, अब यहाँ पर अगर हम देखें तो ऑक्सीजन का तो ऑक्टेट कंप्लीट हो चुका है, दोनों ऑक्सीजन का। इधर जो है इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट हो गया एट इलेक्ट्रॉन्स, इधर इस ऑक्सीजन का भी एट इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो गया है। तो हमारे पास NO2 ये जो है बीच वाली स्पीशीज़ हमें मिली है, ठीक है। तो यहाँ पर इस सिंगल इलेक्ट्रॉन का, ऑड इलेक्ट्रॉन का, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का यूज़ ये ऑक्टेट कंप्लीट करने में आगे कर सकता है, ठीक है। तो ये जो है हमारा क्या हो गया, यहाँ पर NO2 हो गया। अब अगर नाइट्रोजन इस इलेक्ट्रॉन को किसी को दे दे या किसी दूसरे एटम की तरफ खसका दे तो क्या आ जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से हटेगा तो इस पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा नाइट्रोजन पे। तो सेकंड स्पीशीज़ है ना क्या हो जाएगी, यहाँ पर ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, नाइट्रोजन है और यहाँ हमारा ऑक्सीजन है। अब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से गया तो इस पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारी कौन सी ये वाली स्पीशीज़ हो गई, कौन सी, NO2 one positive, ठीक है। और या ये नाइट्रोजन एक इलेक्ट्रॉन और किसी से गेन कर ले, प्राप्त कर ले, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो है ये Coordinate bond, double bond, यहाँ ऑक्सीजन पर क्या है, दो लोन पेयर। तो यहाँ पर जैसा हमने बताया कि ये एक ऑड इलेक्ट्रॉन था, अब यहाँ पर एक और इलेक्ट्रॉन आ जाए तो यहाँ पर क्या आया, एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आया। तो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन के आने पर यहाँ पर क्या आ जाएगा, एक निगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है ना। चला गया तो पॉजिटिव, और जो आया तो यहाँ पर एक्स्ट्रा निगेटिव चार्ज हमें ओवरऑल शो करना पड़ेगा, ये निगेटिव चार्ज, और जब चला जाता है तो पॉजिटिव चार्ज। तो हमारे पास ये तीन स्पीशीज़ की हमने यहाँ क्या जो है बॉन्ड्स के साथ इसको हमने दर्शाया है। तो ये किसके लिए हो जाएगा, NO2 negative के लिए, ठीक है। अब हमारे पास ये तीन स्पीशीज़ और इनका स्ट्रक्चर है। तो हमारा फार्मूला जो होता है हाइब्रिडाइजेशन का क्या होता है, उसके बेसिस पर हम इनके जो है वैल्यूज़ पुट कर सकते हैं। तो हमारा हाइब्रिडाइजेशन निकालने का क्या फार्मूला होता है, तो हाइब्रिडाइजेशन से जो नंबर्स हमें प्राप्त होते हैं हाइब्रिडाइजेशन के, तो उसको हम क्या कहते हैं, हम स्टेरिक नंबर कहते हैं, ठीक है। तो उसके लिए क्या फार्मूला होता है, नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स, यानी जितने भी सिग्मा बॉन्ड्स हों मॉलिक्यूल में, कंपाउंड में, ठीक है ना, वो काउंट करेंगे हम, प्लस क्या करेंगे, नंबर ऑफ लोन पेयर्स, जितने भी लोन पेयर्स जो है प्रेजेंट हो, जो वो क्या होते हैं, नंबर ऑफ लोन पेयर्स। यानी अगर हम इसको थोड़ा सा शॉर्ट में लिख दें तो क्या हो जाएगा, हाइब्रिडाइजेशन इज इक्वल टू क्या हो जाएंगे, number of sigma bonds plus क्या हो जाएंगे, लोन पेयर्स हो जाएंगे, ठीक है। अब हमारा ये फार्मूला तो हम सब जानते हैं और इसका यूज़ भी करते हैं, लेकिन हमें समस्या इस जो है क्वेश्चन में ये आ गई है कि जो हमारा NO2 होता है उस पर क्या है, एक ऑड इलेक्ट्रॉन है, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, सिंगल इलेक्ट्रॉन है। तो यहाँ पर जो है अब ये फार्मूला वर्क नहीं करता, इस बात का ध्यान रखना। तो हम बाकी जो दो स्पीशीज़ है उसमें ये फार्मूला यूज़ करेंगे, और NO2 के लिए जो है हमें एक अलग फार्मूला यूज़ करना पड़ेगा, उसका आप ध्यान रखें। ये जैसा कि हमने देखा था NO2 में जो है इस तरह से नाइट्रोजन पर एक सिंगल ऑड इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या फार्मूला यूज़ करना है, इस तरह की कोई स्पीशीज़ आ जाए तो वहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन निकालने के लिए, क्योंकि जब तक हम हाइब्रिडाइजेशन नहीं निकालेंगे हमें जो है बॉन्ड एंगल्स और इसका शेप ज्योमेट्री पता नहीं चलेगी, तभी हम बॉन्ड एंगल यहाँ पर जो है आंसर दे पाएंगे, बॉन्ड एंगल्स किसके लिए क्या है, है ना, किस स्पीशीज़ के लिए क्या होगा। तो हमारा जो जनरल फार्मूला क्या है, hybridization is equal to number of sigma bonds, ठीक है ना, number of sigma bonds और number of lone pair electrons. उसी तरह यहाँ पर एक चीज़ और क्या प्लस हो जाएगी, जो ऑड इलेक्ट्रॉन है सिंगल, उसको हमें यहाँ पर प्लस करना पड़ेगा। अब ये फार्मूला हमेशा एक जैसा नहीं होता कि हमेशा अगर किसी के ऊपर ऑड इलेक्ट्रॉन है, सिंगल इलेक्ट्रॉन है, तो हम उसे क्या करें, इस फार्मूले में प्लस कर दें। तो हमें इस ऑड इलेक्ट्रॉन को कब प्लस करना है, कब नहीं करना है, इसके लिए ध्यान रखें कि हमारे पास दो कंडीशंस होती हैं। एक तो क्या होती है कि क्या है हमारा, एग्जाम्पल के लिए ले रहा हूँ मैं, एक तो यहाँ पर क्या है हमारे NO2 में ये ऑड इलेक्ट्रॉन है, इसके लिए हम ये फार्मूला चेंज करेंगे। और एक क्या स्पीशीज़ होती है ClO2, इस पर भी क्या होता है, एक ऑड इलेक्ट्रॉन होता है। तो हमें तो हमें यहाँ पर जो है कब ऑड इलेक्ट्रॉन को हाइब्रिडाइजेशन में प्लस करना है, कब नहीं करना है, उसके लिए ध्यान रखें कि ये जो नाइट्रोजन पर ऑड इलेक्ट्रॉन है इसके साथ कोई लोन पेयर नहीं है, और यहाँ पर ClO2 में जो ये ऑड इलेक्ट्रॉन है इसके साथ क्या होता है, एक लोन पेयर होता है। हम इसका स्ट्रक्चर बना के देख लेते हैं। तो हमने यहाँ पर दो एग्जाम्पल लिए हैं, ठीक है ना। तो इस एक एग्जाम्पल से हमें पता चलेगा कि कब हमें ऑड इलेक्ट्रॉन को प्लस करना है। ये कंडीशन हमें दोनों बताएंगे, दोनों कंडीशन हैं इसमें। और एक कब जब इस ऑड इलेक्ट्रॉन को हमें जो है यहाँ पर फार्मूले में ऐड नहीं करना, यानी कब ये हाइब्रिडाइजेशन में भाग लेगा और कब ये हाइब्रिडाइजेशन में भाग नहीं लेगा। तो हमें ध्यान रखना है कि जब जो सेंट्रल एटम होता है हमारा, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है ना। ऑक्सीडेशन स्टेट किसकी, सेंट्रल एटम की पॉजिटिव होना चाहिए। तब ये ऑड इलेक्ट्रॉन को क्या करेंगे हम यहाँ पर फार्मूले में प्लस कर देंगे, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना हम जानते हैं, जैसे NO2 में क्या है, एक ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है, टू नेगेटिव, तो दो ऑक्सीजन की क्या हो जाएगी, फोर नेगेटिव। तो डेफिनेटली इस पर फोर नेगेटिव तो नाइट्रोजन के ऊपर क्या हो जाएगी, फोर पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगी। तो ये सेंट्रल जो एटम होता है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होनी चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। तब इस ऑड इलेक्ट्रॉन को हम हाइब्रिडाइजेशन के फार्मूले में ऐड कर देंगे, ठीक है। और कब क्या हो, जब ऐसी कंडीशन आए कि सेंट्रल एटम इसके ऊपर जो ऑड इलेक्ट्रॉन हो इसके साथ क्या हो, एक लोन पेयर भी प्रेजेंट हो, तो फिर क्या होगा, ये ऑड इलेक्ट्रॉन जो है हम फार्मूले में ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि तब क्या है, ये हाइब्रिडाइजेशन में भाग नहीं लेता है, ठीक है ना। तो हम इसको जो है इस कंडीशन, दोनों कंडीशंस को हमने देख लिया, इसके एग्जाम्पल भी ले लिए हमने, ठीक है। तो यहाँ पर इस कंडीशन के लिए क्या करेगा, ये ClO2 में ये ऑड इलेक्ट्रॉन जो है सिंगल इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, ये क्या है, हाइब्रिडाइजेशन में भाग नहीं लेगा। तो हमें बात करना है यहाँ पर किसकी, NO2 के लिए, तो हमें यहाँ पर जो है ऑड इलेक्ट्रॉन को फार्मूले में ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम, हम तीनों स्पीशीज़ के लिए दो तो हमारे सिंपल फार्मूले से ही आ जाएगी और ऑड इलेक्ट्रॉन के लिए हमें ये फार्मूला यूज़ करना होगा।
तो हम हमारी ये दोनों स्पीशीज़ के लिए हमारा जो जनरल फार्मूला है नॉर्मल वाला वो यूज़ करेंगे। तो इसकी स्ट्रक्चर देख के हम पता कर लेंगे कितने नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड है और कितने लोन पेयर्स हैं, ठीक है। तो हमारे NO2 positive में क्या है, हम जानते हैं कि सिंगल बॉन्ड क्या होता है सिग्मा, डबल बॉन्ड में एक सिग्मा एक पाई होता है और यहाँ पर कोई भी लोन पेयर नहीं है, यानी सिर्फ दो सिग्मा बॉन्ड है और सेंट्रल एटम पर कोई भी लोन पेयर नहीं है। हम फार्मूले में इस वैल्यू को पुट कर देंगे। तो यहाँ क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स कितने थे, दो थे, और नंबर ऑफ लोन पेयर क्या है, ज़ीरो है, यानी यहाँ पर क्या हो जाएगा, स्टेरिक नंबर कितना आ जाएगा इसका, टू। किसके लिए, NO2 के हाइब्रिडाइजेशन के लिए स्टेरिक नंबर कितना आ गया यहाँ पर, टू। अब यहाँ पर हम NO2 one negative के लिए जो है वैल्यू पुट करेंगे। तो यहाँ पर क्या है, एक सिग्मा बॉन्ड, एक और सिग्मा बॉन्ड, दो सिग्मा बॉन्ड है और क्या है, एक लोन पेयर है, ठीक है ना। इसकी वैल्यू पुट करने पर दो जो है सिग्मा बॉन्ड है NO2 one negative में और क्या है, वन लोन पेयर है। तो इसका स्टेरिक नंबर क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, ठीक है ना। इन दो के लिए स्टेरिक नंबर मिल गया। अब हमारा जो स्पेशल है NO2 है ना, ऑड इलेक्ट्रॉन वाला, उसका जो फार्मूला है उसमें हम वैल्यू पुट कर देंगे। तो जो है NO2 के लिए हमारा जो है ये फार्मूला है, इसमें वैल्यू पुट करने पर NO2 में क्या है, एक सिग्मा बॉन्ड यहाँ, एक सिग्मा बॉन्ड यहाँ, और इस पर कोई भी लोन पेयर नहीं है नाइट्रोजन पर, ठीक है। और हम जानते हैं कि जब सेंट्रल एटम में क्या हो, पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट हो, तो यहाँ पर हम जो है ऑड इलेक्ट्रॉन को भी काउंट करते हैं। तो ये तीनों वैल्यूज़ जो है हाइब्रिडाइजेशन के फार्मूले में पुट करने पर तो क्या हो जाएगा NO2 के लिए, सिग्मा बॉन्ड्स कितने हैं, टू सिग्मा बॉन्ड्स हैं, लोन पेयर्स एक भी नहीं है, ज़ीरो है, और ऑड इलेक्ट्रॉन क्या है, एक है। तो यहाँ पर जो है इसका स्टेरिक नंबर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। अब हमें हमारी तीनों स्पीशीज़ के लिए क्या मिल गए हैं, स्टेरिक नंबर्स मिल गए हैं। अब हम आसानी से इनके बॉन्ड एंगल्स पता कर सकते हैं। हमारे NO2 के लिए स्टेरिक नंबर क्या आया था, टू। तो जब भी स्टेरिक नंबर टू आता है तो हम जानते हैं क्या जियोमेट्री होती है स्टेरिक नंबर टू वालों के मॉलिक्यूल्स के लिए, लीनियर जो है स्ट्रक्चर होता है इसका, ठीक है ना। क्या होता है, लीनियर स्ट्रक्चर, जो कि क्या होता है 180 डिग्री का होता है। NO2 के लिए स्टेरिक नंबर क्या आया था, थ्री। स्टेरिक नंबर थ्री हो तो क्या होता है ये ट्राइगोनल प्लेनर, ठीक है ना। क्या हो जाता है ये जो है इस तरह से ट्राइगोनल हो जाता है और प्लेनर हो जाता है, जो कितने का होता है, 120 डिग्री का। ये नॉर्मल कंडीशंस में हम अभी बना रहे हैं, अभी इनमें और आगे क्या होगा, क्या चेंजेस आएंगे बॉन्ड एंगल्स में, वो भी हम देखेंगे। उसी तरह NO2 one negative, इसका स्टेरिक नंबर भी थ्री, यानी ये भी क्या होगा, ट्राइगोनल और प्लेनर, है ना, पेपर पे प्लेन होता है। ये भी हम देखते हैं कि जो ट्राइगोनल प्लेनर होते हैं वो क्या होते हैं, 120 डिग्री के होते हैं। लेकिन यहाँ पर कंडीशंस किस हिसाब से हो जाएगी, V S E P R theory से, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये तो 180 डिग्री का ही रहेगा, N O two one positive किस तरह से होगा देखते हैं हम। यहाँ पर ये जो है कार्बन डाइऑक्साइड जिस तरह से लीनियर होता है, ठीक है ना, उसी तरह से ये भी इस तरह लीनियर, है ना, एक लाइन की तरह जो स्ट्रेट लाइन है ना। और क्या होता है ये इसका बॉन्ड एंगल 180 डिग्री ही रहता है। हमारा NO2 में क्या होता है, ये क्या होता है ट्राइगोनल प्लेनर, तो ये नाइट्रोजन यहाँ पर सेंटर में, ये जो है इसका कोऑर्डिनेट बॉन्ड से एक इधर, ये जो है हमारे दो कोवेलेंट बॉन्ड्स है और यहाँ पर एक सिंगल इलेक्ट्रॉन से ये ट्राइगोनल, है ना, इस तरह से ये इसका स्ट्रक्चर हो जाता है। अब यहाँ पर NO2 की भी, है ना, स्टेरिक नंबर क्या है, 3 है, तो यहाँ पर इसका स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, ये नाइट्रोजन, यहाँ पे जो है कोऑर्डिनेट बॉन्ड से ऑक्सीजन, दो कोवेलेंट बॉन्ड से, और यहाँ पर एक लोन पेयर होता है NO2 पे, तो इसका भी जो है ये ट्राइगोनल प्लेनर स्ट्रक्चर बन जाता है। लेकिन यहाँ पर क्या हो जाता है, हमारी जो V S E P R theory होती है, valency shell electron pair repulsion, इसमें जो है लोन पेयर लोन पेयर्स जो होते हैं उनमें सबसे ज़्यादा रिपल्शन होता है, ठीक है ना, लोन पेयर्स में। और ऑर्डर में फिर लोन पेयर बॉन्ड पेयर इसमें एल पी एल पी से कम रिपल्शन होता है, ठीक है ना। और थर्ड कंडीशन में जो लगभग नहीं के बराबर होता है, जो क्या होता है बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर में रिपल्शन बहुत कम या लगभग नहीं के बराबर होता है। इससे बॉन्ड एंगल में कोई चेंज नहीं आता है, और इससे बॉन्ड एंगल में चेंज और सबसे ज़्यादा बॉन्ड एंगल में चेंज आता है लोन पेयर लोन पेयर में रिपल्शन सबसे ज़्यादा होता है, ये इसका ऑर्डर होता है, ठीक है ना, रिपल्शन के लिए। तो इस बेसिस पर हम देखेंगे तो इनमें क्या चेंजेस आते हैं ये हम देखेंगे। तो जैसा कि स्टेरिक नंबर से हमने इनमें जो है हाइब्रिडाइजेशन पता करा 180 डिग्री, यानी टू स्टेरिक नंबर हो तो क्या होता है, एस पी हाइब्रिडाइजेशन होता है, लीनियर स्ट्रक्चर। तीन स्टेरिक नंबर हो तो जो है नॉर्मल अपना, जब तीनों बॉन्ड पेयर हो तो कितना होता है, बिल्कुल एक्यूरेट, जैसे बी एफ थ्री में, तब ये वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्री होता है, बिल्कुल एक्यूरेट, क्योंकि तीनों बॉन्ड पेयर होते हैं। तो क्या होता है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होता है, तीन स्टेरिक नंबर, और तीन स्टेरिक नंबर रहे तो वही एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होता है। और 120 कब होता है, जब जैसा हमने बताया तीनों बॉन्ड पेयर हो तो उनमें रिपल्शन नहीं होता, तब एक्यूरेट बनता है। लेकिन जब कंडीशंस क्या आ जाए बॉन्ड पेयर्स के साथ में, या तो लोन पेयर हो या एक ऑड इलेक्ट्रॉन आ जाए, ये स्पेशल कंडीशन है ऑड इलेक्ट्रॉन की, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की। तब क्या होगा यहाँ पे बॉन्ड एंगल्स में, तो NO2 positive में तो हमारी नॉर्मल कंडीशन है, तो ये क्या होगा, एक्यूरेट one eighty, one eighty degree का ही रहेगा, ठीक है। और यहाँ पर हम देखें अभी वाली थर्ड कंडीशन, इसको हम बाद में देखेंगे, हमारी स्पेशल कंडीशन है, ठीक है। तो NO2 one negative में अगर हम देखें तो V S C P R theory से हमने क्या देखा था कि ये जो बॉन्ड पेयर्स हैं और लोन पेयर यानी बीच की कंडीशन, सबसे ज़्यादा लोन पेयर लोन पेयर्स में होता है, उससे कम लोन पेयर और बॉन्ड पेयर्स में होता है रिपल्शन। तो यहाँ पे क्या होगा, रिपल्शन स्टार्ट हो जाएगा इस लोन पेयर और बॉन्ड पेयर में, इस तरह से ये रिपल्शन हुआ तो ये क्या आ जाएंगे, खिसक के ये एंगल कहाँ आ जाएगा, पास में आ जाएगा। तो ये क्या होगा, 120 डिग्री से क्या होगा, कम होकर जो है लेस देन, है ना, लेस देन कितना हो जाएगा, 120 डिग्री हो जाएगा, जो कि जनरली माना जाता है 115 डिग्री का हो जाएगा, ठीक है। अब हमारे NO2 के लिए अगर हम देखें तो यहाँ V S C P R theory में इस तरह के भी कोई ऑड इलेक्ट्रॉन के लिए, सिंगल अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के लिए कोई बात नहीं कही गई है, लेकिन अब चूंकि यहाँ पर सिंगल इलेक्ट्रॉन है तो थोड़ा बहुत रिपल्शन तो ये करेगा, तो इसका मतलब ये क्या होगा, 180 डिग्री और 120 डिग्री, जो कि तीनों बॉन्ड पेयर्स में बिल्कुल एक्यूरेट 120 डिग्री होता है, लेकिन यहाँ पर दो तरफ तो बॉन्ड पेयर है, तीसरे तरफ बॉन्ड पेयर नहीं है, यानी ये क्या होगा, 180 डिग्री और 120 डिग्री के बीच का रहेगा। यानी हम ये कह सकते हैं कि ये क्या होगा, लेस देन 180 डिग्री होगा। तो ये जो है स्ट्रेट लाइन जो कि हमारा एसपी हाइब्रिडाइजेशन है, और जो है 120 डिग्री जो कि एक्यूरेट जो है ट्राइगोनल या ट्रायंगुलर प्लेनर जो होता है उसके बीच का, यानी ये क्या होता है 132 डिग्री का इसको माना जाता है NO2 को, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा बॉन्ड एंगल्स जो क्वेश्चन में पूछा गया अगर हम देखें तो NO2 positive का बॉन्ड एंगल सबसे बड़ा, उससे कम होगा NO2 का, है ना, और सबसे कम होगा NO2 one negative का, यानी इसका ये ऑर्डर हो जाएगा, यानी हमारा आंसर डी हो जाएगा, है ना, जिसमें सबसे ज़्यादा 180 डिग्री बॉन्ड एंगल NO2 positive, उससे कम 132 डिग्री NO2 और सबसे कम 115 डिग्री किसका, NO2 one negative का हो जाएगा। Thanks for watching.